नमस्कार आप देख रहे हैं कच्छा चिठा मैं हूँ आपके साथ प्रीती रगुननदन की जमीनी हाकिकत वादा था सूबे में अफसरों के कामकाज का तरीका बदला जाएगा यूपी में योगी सरकार का पहला महीना अब पूरा हो चुका है अब मुख्यमंत्री के फर्मानों का अफसरों पर कितना असर हुआ ये जानने के लिए न्यूजेटीन इंडिया की टीम प्रदेश में जमीनी हकिकत पता करने निकली सरकार के दावे धर्ती पर कितना उतरे है ये जानने हम बागपत के बडोद में है CM योगी ने अफसरों को फर्मान सुनाने के साथ ही मंत्रियों और विधायकों को भी इदायत दी कि वो दफ्तर से निकल कर जमीन पर पहुँचे मुख्य मंत्री का आदेश मिलते ही मंत्री और विधायक भी एक्शन में दिखे एक्शन में योगी सरकार बलिया में मंत्री जी ने गेहूं की चोरी पकड़ी तो बस्ती में विधायक के सरकारी अस्पताल पहुचने से हड़कम मच गया मुख्य मंत्री के आदेश और सरकार की सकती से जमीनी हकीकत में कितना बदला हुआ ये आज आपको दिखाएगा यूज़ेट इन इंडिया का कैमरा क्या वक्त पर आने लगे अब सर क्या अफसर मुस्तैद हुए है यूज़ेट इन इंडिया के कैमरे ने अफसरों की हरकत कैद की तो साथ ही फर्यादियों के गोहार भी सुनी मुख्यमंत्री योगी आदित तिनात का वादा था कि एक महीने के अंदर जंता को बदलाव दिखेगा लेकिन प्रदेश में अफसर बदलने को तैयार नहीं दिख रहे हैं न्यूज 18 इंडिया आपको लगातार ये दिखा रहा है कि किस तरह उत्तर प्रदेश में फर्यादी कतार में खड़े हैं और फर्याद सुनने के लिए सामने वाली कुरसी खाली पड़ी है इसलिए प्रदेश में हर और एक ही गुहार सुनाई पड़ रही है साहब हाजिर हो उत्तर प्रदेश में मुक्यमंत्री योगी आदितनात की बादों ने जनिता में एक नया भरोसा कायम किया है इस भरोसे को बरकरार रखने के लिए अफसर और कर्मचारी कितने मुस्तैद है न्यूज एट इन इंडिया इसका लगातार जायजा ले रहा है लेकिन हमारी टीम को जादतर जगों पर एक ही गुहार सुनाई दे रही है साहब हाजर हो यूपी की कमान संभलते ही एक्शन में आये योगी अधित्तिनाथ लेकिन सीम के अंदाज का अफसरों पर है कितना असर यूपी के निजाम और कमान में बदलाओ का जमीन पर कितना असर हुआ है ये जानने के लिए न्यूजर्टिन इंडिया की टीम का प्रदेश के शहर शहर और गाओ गाओ में दोरा जारी है योगी अधित्तिनाथ की सरकार के एक महिना पुरा होने पर एक बार फिर हमारी टीम प्रदेश में बदलाओ का जायजा लेने के लिए निकली हम दरजनों जिलों में सुबा 10 बजे अपना कैमरा लेकर हाजिर हो गए हमारी टीम तो सुबा 10 बजे सरकारी दफ्तरों में पहुँच गई लेकिन नहीं पहुँचे तो वो अफसर और करमचारी जिनने इस वक्त अपनी कुर्स उपर होना चाहिए था इस बार भी हमारी टीम को वही पुरानी तस्वीर मिली फरियादी कतार में और फरियाद सुनने वाला कोई नहीं हम आपको सिलसिलवा धंग से दिखाते हैं उन लोगों को जो हमारे कैमरे में कैंध हुए शुरुआत करते हैं प्रदेश की राजधानी से जहां अब सीएम योगी आदित्तेनाथ खुद 24 घंटे मौजूद रहते हैं यानी लखनव लखनव में हमारी टीम मंडी परिशत स्थिद मुख्याले में जहां प्रदेश सरकार में मंत्री स्वाती सिंग का भी दफ्तर है वहाँ पर हमारी टीम पहुची तो सुबह के 11 बजने वाले थे ये वो वक्त है जब अब सरों को अपनी कुरसी पर होना चाहिए लेकिन जब हमारी टीम बिजली विभाग के उपनी देशक विजेंदर सिंग के कमरे पर पहुची तो वहाँ ताला लगा हुआ था हमारी टीम ने सहाब के दफ्तर के कमरे के पास मौझूद करमचारी से जब उनके बारे में पूचा तो डरते डरते उसने सहाब का बचाओ किया ये करमचारी भले ही सहाब का बचाओ कर रहा हो येकिन कमरे के हालात कुछ और ही बया कर रहे है विजेंदर सिंग के अलावा भी दफ्तर में बड़े करमचारी सुबा 11 बजे नहीं मिले हाला कि निदेशक छुट्टी पर पताए गए यानि न्यूज एटिन इंडिया की परताल में राजधानी का ये दफ्तर फेल साबित हुआ लखनों के बाद आपको दिखाते हैं हातरस का नजारा हातरस में हमारी टीम पहुँची जिला अस्पताल में जहां अनियमित्ता की ख़बर हम आपको पहले ही दिखा चुके हैं हमारी टीम जिस वक्त यहां पहुँची सुबह के 10 बज रहे थे इस वक्त जिला अस्पताल में ज्यादा तर करमचारी नदारत थे और जो मौके पर मौझूद थे वो सोते हुए मिले कैमरा देखकर इनकी नीन टूटी और जब हमने सोने की वज़ा पूछी तो उनका जवाब आप खुद ही सुन लीजिए हातरस के अस्पताल का ये हाल बता रहा है कि यहां भी योगी आदित्तिनात के फर्मान का फिल हाल कोई असर नजर नहीं आ रहा है हातरस के बाद आपको लिए चलते हैं वारण असी के करीब चंदॉली जिले में चंदॉली यहां हमारी टीम उस कारेकरम में पहुँची जहां जिले के सभी अफसरों को होना चाहिए था दरसल हम चंदॉली की सकल डीहा तहसील में थे जहां महीने में दो बार होने वाला तहसील दिवस का कारेकरम चल रहा था तैसील दिवस के कारेकरम में हमारी टीम सुबा 11 बजे पहुँची तैसील दिवस वो कारेकरम है जहां जनता की समस्याएं सुनी जाती है लेकिन यहां सुबा 11 बजे न तो जिलाधिकारी पहुँचे नहीं पुलिस हदिक्षा ऐसे में फर्यादियों का हाल उनकी ही जुबानी सुन लीजिए हाला कि इस बैठक में जिले के कई अफसर तो वक्त पर आये थे लेकिन जिले के मुख्या ही मौजूद नहीं मिले जो नियम है उसके अनसार डियमस्पी को यहां दस बज़े पहुंच जाना चाहिए लेकिन साड़े दस बज़ने को है और जिलादी कारी और साथ में कफ्तान साब अभी भी यहां नहीं पहुंचे चंदोली के बाद आपको दिखाते हैं मेरट का हाल मेरट में भी हमारी टीम तहसील दिवस के ही कारेकरम में पहुंची वक्त था सुबह के दस बज़े यहां भी वही हार कुर्सियां खाली पड़ी है फरियादी लाइन में खड़े हैं और घड़ी की सुईयां आगे बढ़ती गई लेकिन अफसर नहीं पहुंचे यानि यहां भी हमें तस्वीर में कोई बदलाव नहीं दिखा मेरट के बाद अब आपको दिखाते हैं योगी आदित्तिनात के जरे गोरकपुर का हाल यहां हमारी टीम उसी वक्त पहुंची जब अफसरों का दफ्तर पहुंचने का वक्त होता है यानि सुबह दस बज़े यह है गोरकपुर का विकास भवन यानि जनता की भलाई की योजनाओं को तैयार करने का केंडर यहां भी हमें खाली गुर्सियां और लाइन में इंतजार करती जनता मिली सीम योगी आदित्तिनात के जिले में भी तस्वीर नहीं बदली है जूपी के अलग-अलग जिलों के तस्वीर बता रही है कि योगी आदित्तिनात के फर्मानों का फिलहाल अफसरों पर कोई असर होता नहीं दिखाई दे रहा हमारी टीम ने कई और जिलों का दोरा किया है वहां हमारे कैमरे ने क्या कैद किया और क्या कहीं सीम के फर्मान का असर दिखा ये भी हम आपको दिखाएंगे उत्तर प्रदेश की सूरत बदलने के लिए योगी आदितिनाथ ने मंत्रियों और विधायकों को जमीन पर उत्तरने का फर्मान सुनाये है इन मंत्रियों और विधायकों को जमीन पर किस हकीकत से रूबरू होना पड़ रहा है हमारी टीम ने इसका भी जायसा लिया मंत्री योगी के फर्मान के बाद एक्शन में है सरकार जमीन पर जाइजा ले रहे हैं मंत्री और विधायक न्यूज एटीर इंडिया का रियालिटी टेस्ट भी है जारी यूपी की तस्वीर बदलने के लिए मुख्य मंत्री योगी आधिक तिनात्री जो कमर कसी है उसे पूरा करने के लिए उनके मंत्री और विधायक भी मैदान में जुटे हुए हैं ये तस्वीरे बलिया की है जहां राज्य मंत्री सुरंत्र प्रभार उपेंद्र तिवारी गेहूं के केंद्रों का जायजा लेने पहुँचे उपेंद्र तिवारी ने बलिया में गेहूं खरीद के कई केंद्रों पर फिल्मी अंदाज में छापा मारा यहां मंत्री जी को जो तस्वीर देखने को मिली उससे साफ हो गया है कि अफसर हैं कि मानते ही नहीं उपेंद्र तिवारी को काफी दिनों से ये शिकायट मिल रही थी कि गेहूं के केंद्र पर किसानों के साथ ठगी हो रही है इसका जायजा लेने जब वो खुद पहुचे तो खलबली मच गई इन भागते हुए ट्रकों को देखकर मंत्री जी को दाल में काला समझ में आ गया इसलिए फॉरन उन्होंने उन्हें रुकवाने का अदेश दिया ट्रक को रोकने के बाद जब इसमें मौझूद गेहूं के बोरों को देखा गया तो गेहूं की चोरी का परदा फाश हो गया इस चोरी के सामने आने के बाद यहां मौझूद किसान ने गेहूं के गंदे धंदे का पूरा तरीका बताया गेहूं खरीदने के लिए बनाए गए करीब एक दरजन केंद्रों पर उपेदर तिवारी ने दौरा किया लेकिन गडबडी उन्हें हर जगा मिली बलिया के गेहूं खरीद केंद्र के बाद आपको ले चलते हैं बस्ती बस्ती में विधायक चंदरप्रकाश शुकला एक स्वास्य केंद्र का जायजा लेने पहुंचे यहां मौझूद डॉक्टर रजनीश पर लोगों ने बाहर से दवा लिखने का आरोब लगाया इसके बाद नेता जी ने हाजरी रजिस्टर देखा तो इसमें कई गरबढ़िया नजर आई इसके बाद मंत्री ने रजिस्टर पर अपने दस्थकत कर लोगों की हाजरी के बारे में जांच के आदेश दिये तीन चार तो ऐसे कमचारी थे जो एक दिन बाद का अटेनिस लगा के बैठे हो गये थे मंत्री और विधायकों के रियालिटी टेस्ट में भी यही साबित हुआ कि सूबे में अफसरों का रवया नहीं बदल रहा है ऐसा ही कुछ हमारी टीम को देखने को मिला जब हम पिलीभीत पहुँचे पिलीभीत में हम अठरा अप्रैल की सुबा पहुँचे यहां कली नगर तहसील में तहसील दिवस का कारेकरम था लेकिन बहुत से करमचारी वक्त पर नहीं पहुँचे अफसरों के देर से पहुँचने पर देर से शुरू हुए कारेकरम में अफसर कितने संजीदा थे उनकी खरकतों से समझ में आ सकता है पिली भीत की ये तस्वीरे बताती है कि यहां भी सीएम योगी के फरमान का असर नहीं हुआ है पिली भीत के बाद आपको दिखाते हैं आगरा के नगर निगम की तस्वीरें आगरा के नगर निगम में हमारी टीम 18 अपरेल की सुबा 10 बजे पहुची नगर निगम के दफ्तर में भी दस बजने के बावजूद कुर्सियां खाली है और अफसर गेर हाजिर योगी सरकार के एक माँ पूरे होने को हैं लेकिन नगर निगम में कोई हालात नहीं सुद रहे हैं आपको दिखाएंगे कि नगर आयोत के बोल पर दस से बारा बज़े मिलने का समय लिखा हुआ है लेकिन पूरे आपिस में सन्नाटा पसरा हुआ है इनके दफ्तर को भी हम दिखाएंगे वहाँ भी सिर्फ इका दुक्का कर्मचारी आये हैं पच्चिमी उत्तरप्रदेश के आगरा के बाद आपको दिखाते हैं पूरवी उत्तरप्रदेश के मउ का रियालिडी चेक यहां भी तहसील दिवस का कारेकरम था लेकिन यहां तस्वीर थोड़ी बदली हुई नजर आई मउ में ज़्यातर अफसर वक्त पर मौके पर मौजूद मिले हाला कि इस कारेकरम में तीन अफसर मौजूद नहीं थे जिने जिलादिकारी ने नोटिस दे दिया है इस तरह News 18 इंडिया के रियालिटी टेस्ट में हमें मउँ में वो तस्वीर मिली जिसे देखकर कहा जा सकता है कि यहां निजाम बदलने का असर दिख रहा है News 18 इंडिया का मकसद है यह जानना कि मुख्यमंत्री योगी के फरमानों का कितना असर जमीन पर दिख रहा है और हमारे रियलिटी टेस्ट में यही सामने आया कि अभी जमीन पर बहुत कुछ करने की जरूरत है और इसके साथी का चचछा में बस इतना ही आभी नजज़ डालेंगे हेटलाइन्स पर